जैसा कि आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से ज्ञात होगा कि झारखंड में एक नई शिक्षक भर्ती जो है वो देखने को यहाँ पर मिली है। छब्बीस हज़ार एक पदों पर ये टोटल जो भर्ती है वो होनी है। जब हम पारा शिक्षकों की बात करें, गैर पारा शिक्षकों की बात करें, पारा शिक्षक मतलब जैसे आप प्राथमिक शिक्षकों की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से वहाँ पर गैर पारा और पारा के नाम से उन्हें जाना जाता है। यहाँ पर ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन से आप देख पा रहे होंगे कि कक्षा एक से पाँच तक के लिए क्या कुछ ऐसे में एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, चाहे वो इंटरमीडिएट के बाद आपका बीटीसी, डीएलएड या बीएड रहा हो या फिर ग्रेजुएशन के बाद, दोनों ही ऐसे में एलिजिबिलिटी रखते हैं। बस दिक्कत कहाँ पे होती है, यहाँ पर देखिए इनका नाम क्या है, इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य बोलते हैं इसके लिए, और ये है आपका कक्षा एक से लेकर के पाँच तक बोला हुआ है। अगर हम पे लेवल को बात करें तो आपका देखेंगे बिल्कुल जैसे हम बिहार की बात करते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा झारखंड में भी। और नीचे सबसे आएंगे तो इन्होंने अपने इसमें क्या बोला था कि एनसीटीई द्वारा निरूपित मार्गदर्शक सिद्धांतों के अधीन झारखंड सरकार द्वारा कक्षा एक से पाँच के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि जेटेट में उत्तीर्ण होना जरूरी है। तो अदर स्टेट वाले ऐसे में कहीं ना कहीं इसे फिर फॉर्म जो है ये नहीं भर सकते थे, ये बात मैंने आपको बताई थी। बट ये मामला अब कोर्ट में गया है और कोर्ट में जाने के बाद कहीं ना कहीं यहाँ पर एक जो मौका है वो पूरी तरीके से देखने को मिल सकता है। जैसे आप बिहार की बात करें तो वहाँ पर मौका मिला अदर स्टेट्स वालों को। यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे झारखंड हाईकोर्ट ने मंगलवार को सीटेट पास अभ्यर्थियों को जेटेट की तरह मान्यता देने संबंधी मामले में दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। और ये चीज़ आपको जल्दी ही देखने को मिलेगी, ये बात क्लियर हो जाएगी कि आप झारखंड में जो आपके छब्बीस हज़ार एक पद हैं क्या उन पर आप आवेदन कर सकते हो या नहीं। साथ में ये भी देखेंगे कि प्राइमरी के बाद जब अपर प्राइमरी की बात करते हैं जो उसमें पद पदों की संख्या जो निकली है, क्या उसमें अदर स्टेट्स आवेदन कर सकता है कि नहीं कर सकता। क्योंकि जब हम बिहार की बात करते करते हैं तो वहाँ पर स्टेट वन स्टेट टू मांगा हुआ था कक्षा नौ दस और ग्यारह बारह के लिए। ऐसे में वहाँ पर केवल प्राथमिक में ही प्राथमिक शिक्षक भर्ती यानी वन टू फाइव के लिए ही केवल आवेदन जो है वो किया जा सका है। जैसे भी अपडेट मिलेगी यहाँ से हम आपको उसे अवगत ज़रूर करवाएंगे। फिलहाल के लिए बिहार शिक्षक भर्ती की जो आपकी परीक्षा है उसके लिए तैयारी करते रहिए। MAHESH ACADEMY एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर वहाँ पर कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप जाकर के वहाँ से चीज़ों को देख सकते हैं। पूरा बिहार का स्पेशल जो पीडीएफ है वो आपको कंप्लीट चार हज़ार पाँच सौ एम सी क्यूज़ के साथ में मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार आप ज़रूर चेक करें। शुक्रिया आप सभी का।